राम राम भाई सारे ने क्या हाल चाल है? आज है 19 सितंबर और आज का क्वेश्चन है 287 find the duplicate number. Medium आ गया बट बहुत ईजी है। इस क्वेश्चन को करने के लिटरली बहुत सारे सॉल्यूशन पॉसिबल है, बट हम यहाँ पे brute force और कोई भी एक optimal अप्रोच डिस्कस करेंगे और मैं चाहूँगा कि आप कुछ नया सीखो तो कुछ नया ट्राई करेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले क्वेश्चन क्या रहा है कि हमें एक अरे दे रखे है जिसमें वन से लेकर एन तक के नंबर्स होंगे और अरे का साइज जो वो एन प्लस वन है, ओके? तो कहने का मतलब अगर यहाँ पे मुझे दे रखा है कितने नंबर्स हैं, one two three four five, five numbers हैं, तो हमें अरे का साइज जो एन की वैल्यू है वो तो फोर है, टोटल अरे का साइज एन प्लस वन यानी फाइव हो गया, और नंबर कहाँ से कहाँ तक होंगे, वन से लेकर फोर तक। तो देखिए जरा वन से लेकर फोर तक नंबर है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ओके। बट ये एक्स्ट्रा क्यों है? तो सिंपल सा मतलब ये है कि अगर हम वन से लेकर एन तक के नंबर फिल कर रहे हैं और अरे का साइज अगर एन प्लस वन है, यानी कि एक एक्स्ट्रा है, ये एन प्लस वन एक्स्ट्रा है, तो इस चीज़ में एक डुप्लीकेट वैल्यू होगी और वो डुप्लीकेट वैल्यू हमें बतानी है कौन सी है, ओके। मैप बना लो, binary search, linear search, brute force से मतलब एक बार इटरेट किया, हर बार एक इस नंबर को चेक किया, इसका दोबारा आ रहा है नहीं आ रहा, फिर अगले नंबर को चेक किया दोबारा आ रहा है नहीं आ रहा, ऐसे भी कर सकते हो, बहुत सारे तरीके। बट मैं इस वीडियो में आपसे कहना चाहूँगा, आपने लिंक लिस्ट पढ़ा है? अगर नहीं पढ़ा, लिंक लिस्ट में एक एल्गोरिथम होती है Floyd hare and tortoise. वो एल्गोरिथम बहुत ही अच्छा एल्गोरिथम है, वो हमने लिंक लिस्ट में साइकिल डिटेक्ट करने के लिए यूज करी थी। वो फर्स्ट पार्ट था, लेकिन उसका जो सेकंड पार्ट है उसमें हमें बताना था साइकिल शुरू कहाँ से हो रही थी। वही चीज़ का कॉन्सेप्ट हम इस अरे में भी लगा सकते हैं। तो इसलिए algorithms, data structures and algorithms में एल्गोरिथम्स की भी सेम वैल्यू जितनी डेटा स्ट्रक्चर्स की है। हम डेटा स्ट्रक्चर समझ लेते हैं कि ऐसे कौन सा क्या काम कर रहा है, बट एल्गोरिथम्स कैसे अप्लाई हो रही है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और एल्गोरिथम्स हमारी कोडिंग को एफिशिएंट करने के लिए ही बनी है, तो उनका इंप्लीमेंटेशन आपको आना चाहिए। तो इस एग्जाम्पल में जैसे अगर मैं देखूँ फ्लॉयड क्यों लगाया, तो बहुत सारे रीजन है। अगर कोई चीज़ वापस आ रही है तो साइकिल बनने के चांसेस हैं। अप्रोच तो बहुत सारी थी, बट मेरे को फ्लॉयड से करना था क्योंकि आपको कुछ नया सिखाना था, ठीक है। तो फ्लॉयड को लगाने का ये देख सकते हैं, जैसे वन डाला, थ्री डाला, फोर डाला, वन से थ्री गया, थ्री से फोर गया, फिर फोर से टू गया, ओके, फिर टू से वापस टू, ये कैसे पॉसिबल होगा? ओके, मान लो कि ऐसे होता कि one three two then four then two, तो मान लेते हैं कि वन थ्री के बाद टू गया, फिर फोर गया, फिर वापस से टू गया, तो ये तो दिक्कत है ना, तो एक तरह से साइकिल बन गया। तो अगर साइकिल बन रहा है तो हमें बताना कि साइकिल शुरू कहाँ से हुई है, ओके। तो ये तो एक्स्ट्रा हो गया, इसको हटा दो और ये भी हटा दो। तो बेसिकली ये बन रहा है अल्टीमेटली हमारा, वन से थ्री गया, थ्री से फोर गया, फोर से टू गया। तो इससे आपको ज़्यादा ढंग से दिख रहा होगा कि साइकिल क्यों बन रही है। अब साइकिल डिटेक्ट करने के लिए फ्लॉयड में हम करते क्या थे, अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो पुरानी भी देख सकते हो, इसमें भी पता चले जाएगा। हम दो पॉइंटर्स बनाते थे, इसमें एक होता था स्लो जो हर बार एक कदम मूव करेगा, और एक होता था फास्ट जो हर बार दो कदम मूव करेगा, कितना, एक के बाद एक। तो यहाँ पे भी हम स्टार्ट करेंगे दोनों को स्लो और फास्ट दोनों पहले स्टार्टिंग पे। स्लो को एक कदम बढ़ाया, ठीक है। फास्ट को दो कदम बढ़ाया, एक और दो, फास्ट यहाँ पर आ गया, हट गया यहाँ से। फिर स्लो को एक कदम बढ़ाया, यहाँ पे आ गया। फास्ट को दो कदम बढ़ाया, यहाँ से यहाँ आ गया, फिर वापस यहीं पे आ गया। तो ये क्या देखा हमने, ये तो बराबर हो गए। अगर ये जब बराबर हो गए यानी कि साइकिल प्रेजेंट है, तो उसी मोमेंट हमें साइकिल प्रेजेंट पता चलता है। बट ये रिटर्न कैसे करेंगे, ये कैसे रिटर्न करेंगे? तो हमें साइकिल शुरू कहाँ से हो रही है वो पॉइंट रिटर्न करना है। और यही question linked list cycle 2 में भी पूछा हुआ है। तो एक और बड़ा एग्जाम्पल लेते हैं और उसको करते हैं। तो यहाँ पे मान लेते हैं one two three four five and six दे रखा है हमें। ओके, मैं इसमें आपको प्रूव करके भी दिखाऊंगा कि ये एक्चुअल में ऐसा पॉइंट निकला कैसे। कई वीडियोस में बताते नहीं, बस बताते हैं कि ऐसे स्टार्ट कर लो हो जाएगा, बट क्यों, रीजनिंग भी ज़रूरी है। तो ये हमने बना दिए सारे पॉइंटर्स। तो हमने क्या बोला कि स्टार्ट कहाँ से करना है, स्टार्ट करना है हमें हेड से। स्लो भी यही है, फास्ट भी यही है। अब क्या बोला, स्लो को एक कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, फास्ट को दो कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, स्लो को एक कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, फास्ट को दो कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, स्लो को एक कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, फास्ट को दो कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, स्लो को एक कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, फास्ट को दो कदम बढ़ाया बढ़ा दिया, यानी यहाँ पे आ गया। तो इस मोमेंट में हमें पता चल गया साइकिल डिटेक्ट हो गई। अब हमें क्या करना है, हमें चाहिए कि ये पॉइंट हमें मिल जाए, ये कौन सा पॉइंट है वो हमें पता करना है। तो ये पता कैसे करा जाए, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं इस स्लो को या फास्ट को किसी को भी ना स्टार्टिंग में ले आता हूँ, ठीक है, और फास्ट को यहीं पे रहने देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन्हें एक एक कदम बढ़ाता हूँ। तो फास्ट को एक कदम बढ़ाया यहाँ पे आया, स्लो को एक कदम बढ़ाया यहाँ पे आया, फिर फास्ट को एक कदम बढ़ाया यहाँ पे आया, स्लो को एक कदम बढ़ाया यहाँ पे आया। अरे ये दोनों तो वापस इक्वल हो गए और यही हमारा पॉइंट है। कौन सा पॉइंट जो हमें चाहिए था, साइकिल स्टार्ट करने वाला यानी रिपीटिंग पॉइंट, तो ये हमें मिल गया। तो अब किया कैसे जाए, पहली चीज़ आपने समझी कि ये साइकिल वाला कॉन्सेप्ट लग क्यों रहा है, क्योंकि अगर एक वैल्यू रिपीट हो रही है तो हम उस वैल्यू पे वापस जा रहे होंगे, तो इसलिए साइकिल वाला कॉन्सेप्ट लग रहा है। बट ये हो कैसे रहा है वो समझाने के लिए मैंने ये बताया कि लिंक लिस्ट वाले तरीके से कैसे करें, Floyd algorithm लग कैसे रही है। तो अब एक्चुअल में आपके दिमाग में आ रहा होगा सर आपको कैसे पता कि इसको स्टार्टिंग में करने से इक्वल हो जाएगा। तो इसके लिए ना हम एक डेरिवेशन टाइप करते हैं। तो मान लेते हैं कि ये जो लेंथ है ना, ये स्टार्टिंग की यहाँ से यहाँ तक, उसे बोल देते हैं एल वन लेंथ है, और ये जो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ है वो एल टू लेंथ है। ओके, तो अगर मैं देखूँ कि एल वन ने ट्रैवल कितना किया, एल वन ने किया L one plus L two travel किया, और एल टू ने कितना ट्रैवल किया, एल टू ने किया L one plus L two, और साथ में उसने इसके चक्कर मारे होंगे, कुछ एन चक्कर मारे होंगे, तो उसे मैं एन के लिख सकता हूँ। ओके, एन चक्कर मारे उसने। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ, तो हमने देखा कि L one plus L two ये डिस्टेंस है, उसने कितनी स्पीड लगी होगी उसके एल टू के वो स्लो पॉइंटर को कितनी स्पीड चाहिए होगी वो फास्ट को कैचअप कर सके। अगर स्लो पॉइंटर पहले एक्स स्पीड से घूम रहा था और फास्ट पॉइंटर टू एक्स से घूम रहा था, तो स्लो को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो वो उसे रीच कर सकता है। तो मैं मान लेता हूँ ये चीज़ है, जब वो मिले तो उसने रीच करा होगा, इतनी स्पीड उसने बढ़ाई होगी या फिर किसी तरह रीच किया।
तो जब ऐसा है तो इस इक्वेशन को सॉल्व करने पे हमें क्या मिल रहा है, L one plus L two is equal to N K. तो ये कंडीशन आ गई। तो अगर इसे देखें तो ये एल वन क्या हो गया, N K minus L two. Okay, तो अब फिगर में जब देखोगे कि जो एल वन है वो किसके बराबर है, एन के क्या है जो इसने इसके चक्कर मारे, और एल टू क्या है, ये ऊपर का डिस्टेंस, तो यानी कि ये नीचे का डिस्टेंस इसके बराबर नहीं हो गया। यही चीज़ हमने मैथमेटिकली प्रूव करी। बट अगर सिंपली देखना चाहो तो तुम ऐसे भी सोच सकते हो कि आप अगर ऐसे ट्रैक पर हो और वो आगे जाके सर्कुलर हो रहा है और आपका एक बंदा है जो यहाँ से एक्स स्पीड से निकला, वो यहाँ पर पहुंचा किसी टाइम में, और एक टू एक्स स्पीड में निकला होगा वो वहाँ पर पहुंचा होगा, यहाँ पे पहुंचा होगा लेकिन उसने ज़्यादा चक्कर मारे होंगे। तो जिस मोमेंट वो यहाँ पर है और अगर अब यहाँ से टू एक्स वाला एक्स स्पीड से चले और ये वाला अपना वही एक्स स्पीड से ही चलता रहे, तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम नहीं होगा। तो वो चीज़ हमने मैथमेटिकली प्रूव करी कि अगर आगे सर्कल बन रहा है तो वो डिस्टेंस निकाला कैसे जाए। तो आपने देखा कि ये डिस्टेंस एल वन था, ये डिस्टेंस एल टू था जब वो मिले सर्कल के अंदर। तो हमने देखा कि अगर स्लो की स्पीड टू टाइम्स होगी तो वो फास्ट को कैच कर सकता है, तो उसको इक्वेट किया। फिर हमने देखा कि एल वन की जो वैल्यू है वो N K minus L two I. N K क्या है, हमने कुछ चक्कर इमेजिन किए कि उसने इतने सर्कल किए होंगे, और एल टू क्या है, ये डिस्टेंस है। तो अगर मैं इस पूरे चक्कर में से ये एल टू का पार्ट हटाऊं तो नीचे का पार्ट बचेगा, और यही हमारे एल वन के इक्वल है, और दोनों मिलके हमें ये पिवट पॉइंट देंगे कि हमारा सर्कल शुरू कहाँ से हो रहा है, साइकिल शुरू कहाँ से। तो वही चीज़ हमें रिटर्न करनी है। तो फटाक से इसे कोड में कर लेते हैं, और थोड़ा कॉम्प्लिकेट लगाओ तो बता देना, और सिंप्लीफाई करके और एक और नई वीडियो बना देंगे अगर इसमें समझ नहीं आया। लिंक लिस्ट की तरफ से पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। तो इसको फटाक से कोड करते हैं, और, और कोई भी डाउट हो तो बताना। तो इसे करा जाए तो सबसे पहले क्या करना है, हमने बोला कि एक स्लो पॉइंटर बनाएंगे, ठीक है भाई स्लो बना लिया। वो किससे शुरू होगा, जीरो से। फास्ट पॉइंटर किससे शुरू होगा, फास्ट शुरू होगा नम्स ऑफ टू से। ओके, फिर स्लो को मैं कह सकता हूँ कि वो नम्स ऑफ स्लो है। ओके, और फास्ट को क्या करना है, फास्ट को आगे बढ़ा देता हूँ। क्यों बढ़ाता हूँ बताता हूँ। फास्ट को आगे दो पॉइंट बढ़ाना, तो कैसे बनाना, नम्स का फास्ट तो होगा और उसका भी नम्स ले ले तो और आगे बढ़ गया। ये हमने इसलिए किया क्योंकि जो कंडीशन लिखते हैं हम वाइल लूप की कि slow does not equal to fast, अगर स्टार्टिंग में दोनों हेड से शुरू होंगे तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए हमने फास्ट को पहले आगे बढ़ा दिया। अब हमें क्या करना है, स्लो को एक कदम बढ़ाना है। कितना बढ़ाना है, स्लो को बढ़ाना है नम्स का स्लो, और फास्ट को कितना बढ़ाना है, नम्स का फास्ट का पूरे का फास्ट, यानी कि दो कदम बढ़ाना है, यस और नो, तो वो ऐसे बढ़ जाएगा। तो ये हमने मूव करा दिया। अब जैसे ये लूप खत्म होगा, कब ब्रेक होगा, जब दोनों बराबर होंगे, यानी कि हमें साइकिल मिल गई। साइकिल मिलने के बाद मैंने क्या बोला, वापस से एक काम करो, हेड पर आ जाओ और फास्ट को वहीं रहने दो, और फिर से दोनों को चेक करो कि दोनों बराबर नहीं है, और फिर हम क्या करेंगे, दोनों को वन वन स्टेप मूव कराएंगे। स्लो को भी एक कदम मूव कराया और फास्ट को भी एक कदम मूव कराया।
तो इस तरह से ये होगा और फाइनली हम किसी को भी रिटर्न कर सकते हैं, स्लो और फास्ट किसी को भी कर दो। तो बस ये था टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। आप लोग कमेंट करो और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी, कोई भी डाउट है पूछ लेना। इसकी बहुत सारी अप्रोच है, सॉर्ट नहीं करना लेकिन ना, इसमें लिखा है इन्होंने कि विदाउट मॉडिफाइंग। ये टाइम लिमिट एक्सीड आया, लेट मी चेक। तो ये टाइम लिमिट इसलिए आया क्योंकि हमने इनिशियलाइजेशन में गड़बड़ करी है। दोनों स्टार्टिंग में हेड से शुरू होते हैं, वही हमने बोला था, फिर उन्हें मूव कराते हैं। तो ये स्मॉल मिस्टेक मत करना, लॉजिक क्लियर होना चाहिए। Floyd अच्छी एल्गोरिथम है, उसका वीडियो भी मैं लिंक में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe करो, अपने दोस्तों में बांटो वीडियो को, और कोई भी डाउट है प्लीज़ कमेंट करो, बहुत अच्छा लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तुझे क्या गम तेरा रिश्ता गगन की बांसुरी से है, पवन की गुफ्तगू से है, सूरज की रोशनी।